नमस्ते, मैं हूं Payal Rohatgi. मैं एक आ, बहुत ही अच्छा विचार पढ़ने वाली हूं आप सबके सामने जो मैंने व्हाट्सएप द्वारा पाया। Who is killing Muslims in Pakistan? Who is killing Muslims in Afghanistan? Who is killing Muslims in Syria? Who is killing Muslims in Yemen? Who is killing Muslims in Iraq? Who is killing Muslims in Libya? Who is killing Muslims in Egypt? Who is killing Muslims in Somalia? Who is killing Muslims in Balochistan? ये बहुत ज़्यादा सोचने वाले थॉट प्रोसेस है क्योंकि ये सारे कंट्रीज जिनका मैंने नाम लिया ये इस्लामिक कंट्रीज है और यहाँ पर Muslims को मारा जा रहा है। I am not saying anything against the religion, though obviously बहुत सारे लोग मानते हैं जो इस्लाम फॉलो करते हैं that Islam is the religion of peace, मगर ऐसा है तो क्यों इन कंट्रीज के अंदर जो कंट्रीज इस्लामिक है उन कंट्रीज के अंदर Muslims को मारा जा रहा है? Afghanistan, Iraq, Syria, Lebanon, Yemen, Egypt, यहाँ पर कोई भी आरएसएस नहीं है, कोई भी हिंदू महासभा नहीं है, कोई भी बजरंग दल नहीं है। यहाँ पर काउ लिंचिंग नहीं होती, जिस लिंचिंग का नाम लेकर आप ऑब्वियसली कहते हैं कि लोग जय श्री राम का नारा लेके मुसलमानों को मारते हैं। इन सब देशों के अंदर जो Islamic desh है, यहाँ पर ये सब सभाएं, ऑर्गेनाइजेशंस नहीं है जो भारत से जुड़ी हुई है, मगर यहाँ पर फिर भी मुसलमानों की आ, मौत होती है। So what is the real reason behind this? That is what I want everybody to ponder. इसलिए जब मेरे को ये व्हाट्सएप द्वारा ट्वीट या मैसेज आया, मुझे ये you know message आपके साथ शेयर करना था। जो लोग हरदम सनातन धर्म के ऑर्गेनाइजेशंस को you know target करते हैं, आरएसएस को टारगेट करते हैं या बजरंग दल को टारगेट करते हैं, because ये सब ऑर्गेनाइजेशंस इन Islamic कंट्रीज में ऑपरेट नहीं करती है। साथ साथ में इतना कहना चाहती हूं सभी लोगों से, लिबरल्स एंड फेमिनिस्ट से, इशरत अगर डॉटर है, कन्हैया अगर सन है, डेविड अगर ब्रदर है, अफजल अगर गुरु है, ममता अगर दीदी है, नेहरू अगर चाचा है, तो इंडिया आपकी मां क्यों नहीं हो सकती? Because this is a valid question for all the liberals and seculars, जो ऑब्वियसली सेकुलरिज्म के नकाब में हिंदुस्तान को खत्म करने का एजेंडा आगे रखते हैं। नमस्ते, जय हिंद।